Hello friend, welcome to your YouTube channel pupil teacher. तो कैसे हो आप सब? आशा है कि सब बढ़िया हो गए, स्वस्थ हो गए। तो जैसा आप सभी को पता है कि हम आज के hp tet की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हमारा GK section का मेगा प्रैक्टिस सेट। इसमें हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे जो आपसे प्रीवियस ईयर में बहुत बार पूछे गए most important most repeated question. Next हम बात करेंगे थोड़े ऐसे क्वेश्चन जो आपसे पूछे जा सकते हैं करंट अफेयर के रिगार्डिंग। आपका कैबिनेट मिनिस्टर्स कौन है, हिमाचल के फर्स्ट मिनिस्टर कौन थे, इस तरीके के चीफ चीफ मिनिस्टर वगैरह वगैरह, इनके बारे में हम थोड़ा बहुत बात करेंगे। तो फिलहाल आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है आप सभी के लिए, तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहे। तो फिलहाल करते हैं अपनी वीडियो को शुरू। तो आज की वीडियो का सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास है पूछा हुआ, when is world science day celebrated. जो विश्व विज्ञान दिवस है वो आखिर कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए है हमारे पास twenty eight February, option number B है हमारे पास टेंथ फरवरी, ऑप्शन नंबर जो सी है हमारे पास वो है टेंथ नवंबर और ऑप्शन नंबर जो डी है वो है हमारे पास एट्थ मार्च। तो देखो आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया है, सबसे पहले क्वेश्चन के ऊपर ध्यान में देना आपने। यहाँ पे पूछा गया है व्हेन इज़ वर्ल्ड, क्योंकि यहाँ पे वर्ल्ड पूछा गया है, वर्ल्ड साइंस डे सेलिब्रेटेड, क्योंकि साइंस डे जो होता है वो आपका नेशनल होगा तो आपके पास वो सेलिब्रेटेड होता है ट्वेंटी एट्थ फरवरी को। बट अगर आपसे पूछा जाएगा कि वर्ल्ड साइंस डे कब सेलिब्रेट किया जाता है तो वो आपका वो होता है टेंथ नवंबर को। इसलिए जो यहाँ पे हमारे क्वेश्चन का सही ऑप्शन है वो है option number C. Next question number 122 है हमारे पास, how many total number of bones are there in human body. सबसे इजी और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और सबसे रिपीटेड क्वेश्चन है ये आपसे। जब भी आपसे पूछा जाएगा कि मानव शरीर में आखिर कितनी बोन्स है तो कितनी है हमारे पास, ऑप्शन नंबर ए दे रखा है 206, ऑप्शन नंबर बी है 205, ऑप्शन नंबर सी है 208 और ऑप्शन नंबर डी है 204। तो जो हमारे ह्यूमन बॉडी में जो बोन्स की टोटल नंबर है वो है हमारे पास 206। इट मीन जो ऑप्शन नंबर ए है वो हमारे पास बिल्कुल सही है। अगर आपसे पूछा जाए कि जो बेबी जन्म लेता है, जो अभी छोटा सा बच्चा होता है, आखिर उसमें कितनी बोन्स होती है, तो उसमें अप्रॉक्सीमेटली हमारे पास 300 बोन्स पाई जाती है। ये वाला क्वेश्चन भी यहाँ से बहुत बार पूछा जाता है, क्योंकि आपको पता है जीके वाले सेक्शन में आपके पास साइंस, सोशल साइंस हो गई, यहाँ से भी क्वेश्चन आते ही आते हैं, हर साल पूछे जाते हैं। तो ये वाला क्वेश्चन बहुत बार रिपीटेड भी है और बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट भी है और सबसे ईजी क्वेश्चन भी है। तो हमेशा के लिए ध्यान रखना, जब भी आपसे पूछा जाएगा कि आखिर जो ह्यूमन बॉडी है उसमें कितनी बोन्स होती है, तो उसमें 206 होती है। अगर आपको छोटे बच्चे के बारे में पूछा जाए तो उसके पास 300, अप्रॉक्सीमेटली 300 बोन्स होती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है, क्या पता इस बार भी आपसे hp tet में पूछा जाएगा। तो क्वेश्चन है आपके पास, Jhanjhar dance is from which district of Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश का झांझर नृत्य किस जिले से संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए है हमारे पास दिया हुआ कांगड़ा, ऑप्शन नंबर बी है चंबा, ऑप्शन नंबर सी है शिमला और ऑप्शन नंबर डी है सिरमौर। तो जो हमारा झांझर नृत्य है वो हमारा संबंध रखता है चंबा डिस्ट्रिक्ट से। तो यानी कि जो यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन नंबर बी है वो बिल्कुल सही है। और ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, नृत्य से ही वाला क्वेश्चन सबसे ज़्यादा रिपीटेड होता है। और जैसे टॉपिक्स है ना आपके पास, जैसे हो गया, साइंस हो गया, वहाँ से क्वेश्चन आते हैं थोड़े बहुत। और आपके जैसे डांस है, कौन से डिस्ट्रिक्ट का कौन सा डांस है, इसको भी आपने थोड़ा बहुत पढ़ के जाना। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ये क्वेश्चन हमारे पास इंस्ट्रूमेंट से पूछा गया, ये वाला टॉपिक भी आपसे पूछा जाता है। तो इंस्ट्रूमेंट के बारे में भी आप थोड़ा बहुत पढ़ लेना कि आखिर कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट किस चीज़ को मेज़र करने के लिए यूज़ होता है। तो क्वेश्चन है आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 124 है, विच इंस्ट्रूमेंट मेज़र ह्यूमिडिटी। आखिर जो हमारी ह्यूमिडिटी है उसको मेज़र करने के लिए हमें कौन से इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत पड़ती है, कौन सा यंत्र की ज़रूरत पड़ती है। ऑप्शन नंबर ए है हमारे पास दिया हुआ बोरोमीटर, ऑप्शन नंबर डी है हमारे बी है हमारे पास दिया हुआ हाइग्रोमीटर, और ऑप्शन नंबर सी है हमारे पास थर्मोमीटर, और ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे स्किप हुआ हुआ है। तो फिलहाल जो हम अगर हम बात करें ह्यूमिडिटी को मेज़र करने के लिए तो हमारे को हाइग्रोमीटर की आवश्यकता होती है, यानी कि जो ऑप्शन नंबर बी है वो हमारा बिल्कुल सही है। थर्मामीटर जो हमारा होता है वो टेम्परेचर को मेज़र करने के लिए ज़रूरत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा बार रिपीटेड हुआ हुआ क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन है आपके पास, what is the name of sugar found in milk. तो यहाँ पे जो दूध में पाई जाने वाली चीनी क्या है, किस नाम से जानी जाती है। तो ऑप्शन नंबर ए है आपके पास दिया हुआ सुक्रोज, ऑप्शन नंबर बी है आपके पास दिया है फ्रक्टोज, ऑप्शन नंबर सी है ग्लूकोज, और ऑप्शन नंबर डी है लैक्टोज। तो यहाँ पे जो शुगर का नाम है जो हमारे पास पाई जाती है मिल्क में वो है हमारे पास लैक्टोज, यानी कि जो ऑप्शन नंबर डी है आपके पास वो बिल्कुल सही है। और एक और क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है, अगर आपसे पूछा जाए कि, कि what is the name of sugar found in जो आपके पास फ्रूट्स होते हैं तो उसमें आपके पास फ्रक्टोज पाया जाता है। एफ से याद रखना फ्रूट, एफ से फ्रक्टोज, तो ये आपने ध्यान में रखना क्योंकि ये वाला क्वेश्चन भी यहाँ से बनता है और कई बार पूछा गया है। तो यहाँ से दो क्वेश्चन हमेशा पूछे आ जाते हैं आपसे कि आखिर जो दूध है उसमें कौन सी चीनी पाई जाती है और जो आपके पास से फ्रूट्स होते हैं उसमें। तो याद रखना आपने मिल्क में आपके पास लैक्टोज पाए जाते हैं और जो फ्रूट होता है उसमें आपके पास फ्रक्टोज पाए जाते हैं। और याद रखना अगर आप भूल भी जाओगे ना, एफ से फ्रूट होता है, एफ से फ्रक्टोज है, तो इसे आपने ध्यान रखना है क्योंकि जब भी आप टेट या कोई भी एग्जाम देते हो ना कंपटीशन का, तो आपने ना उनके बीच थोड़ा रिलेशन बना लेना होता है ताकि आप कभी भी एग्जाम देते वक्त कंफ्यूज ना होए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 126 से आपके पास, who was founder king of Chamba state. Chamba राज्य के संस्थापक राजा कौन थे? तो ये वाला क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है आपके पास। तो यहाँ पे हमारे पास जो ऑप्शन नंबर बी है वो बिल्कुल सही है। मेरू वर्मा जो थे उन्होंने हमारे पास जो चंबा स्टेट के जो थे किंग थे और फाउंडर उनको माना जाता है। तो जब भी आपसे पूछा जाएगा ये क्वेश्चन तो इसको ध्यान में रखना आपने, जो मेरू वर्मा है वो ही हमारे जो है चंबा राज्य के संस्थापक राजा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27 हमारे पास पूछा गया है, the term double fault is associated with. तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हमारे पास दे रखा है टेनिस, ऑप्शन नंबर बी है हमारे पास दिया है हैंडबॉल, ऑप्शन नंबर सी है लॉन्ग जंप और ऑप्शन नंबर डी है रग्बी। तो यहाँ पे जो हमारे पास डबल फॉल्ट था वो हमारा टेनिस से रिलेटेड था, मतलब टेनिस तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर ए है वो बिल्कुल सही है। The term double fault is associated with tennis. जब भी आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा तो इसका जो सही आंसर होगा वो टेनिस होगा। तो यहाँ पे हमारे पास जो ऑप्शन नंबर ए है वो बिल्कुल सही है और ये वाला क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है आपसे, तो इसको भी आपने ध्यान में रखना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर 128, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके पास। तो यहाँ पे Indra pass is situated on the border of which two district. यहाँ से एक बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, दर मतलब जो पासेस है यहाँ से बहुत क्वेश्चन आते हैं। तो जो हमारा इंदिरा जो पास है वो आखिर कौन सी दो डिस्ट्रिक्ट के बीच में बसा हुआ हुआ है। तो ए ऑप्शन है हमारे पास किन्नौर और शिमला, ऑप्शन नंबर बी आपका कांगड़ा और चंबा, ऑप्शन नंबर सी है आपके पास चंबा और कुल्लू, ऑप्शन नंबर डी है आपके पास कुल्लू और लाहौल। तो ये आपके पास बसा हुआ है कांगड़ा और चंबा, यानी कि जो हमारे पास ऑप्शन नंबर बी है वो बिल्कुल सही है। जो Indra pass is situated on the border of Kangra and Chamba two districts, इन दो डिस्ट्रिक्ट्स के बीच ये वाला जो है वो बसा हुआ है इंदिरा। बाकी और भी यहाँ पे दरिया से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो जब भी आपसे पूछा जाए तो उनको याद रखना आपने, क्योंकि ये वाला टॉपिक जो आपसे पूछा जाता है तो उनके बारे में भी आपने देख लेना कि कौन कौन से पास किस किस डिस्ट्रिक्ट के बीच में बसे हुए हुए है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 129 सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत बार पूछा जाता है और सबसे इजी क्वेश्चन है ये। तो क्वेश्चन है आपके पास Kufri Jeevan and Kufri Jyoti are the two famous variety of, आखिर जो कुफरी जीवन और कुफरी ज्योति है आखिर किसकी वैरायटीज़ है। ए है आपके पास टोमेटो, ऑप्शन नंबर बी है आपके पास आलमंड, ऑप्शन नंबर सी है आपके पास पोटैटो और ऑप्शन नंबर डी है ग्रेप्स। तो जो आपके पास कुफरी जीवन और कुफरी ज्योति है ये हमारे पास पोटैटो की टू फेमस वैरायटीज़ है, यानी कि जो ऑप्शन नंबर सी है वो आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह से क्वेश्चन हर साल पूछे ही जाते हैं आपसे। तो क्वेश्चन है आपके पास, on which date the revolution of 1857 started from Meerut. तो यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछे गया वो है आपका अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह किस तारीख को मेरठ में शुरू हुआ था। तो ऑप्शन नंबर ए है हमारे पास यहाँ पे दे रखा है ten May nine eighteen fifty seven, option number B है sixteen April eighteen fifty seven, option number जो सी है वो है इलेवन जुलाई एटीन फिफ्टी सेवन और ऑप्शन नंबर डी है आपके पास ट्वेंटी सिक्स जनवरी एटीन फिफ्टी सेवन। यहाँ से हर साल क्वेश्चन पूछा जाता है और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे जो हमारा सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर ए टेन मई एटीन फिफ्टी सेवन। जब भी आपसे पूछा जाएगा कि आखिर जो मेरठ में जो रेवोल्यूशन हुआ था 1857 का वो कब शुरू हुआ था, तो आपका टेंथ मई 1857 में शुरू हुआ था। यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार आपसे पूछा जाता है, तो इस क्वेश्चन को भी आपने ध्यान में रखना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपसे पूछे गया है तो यह है who invite Babur to invade India, यानी कि बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए किसने आमंत्रित किया था। तो ऑप्शन नंबर ए है हमारे पास दिया दौलत खान लोधी, तो ऑप्शन नंबर बी है हमारे पास दिया हुआ है सिकंदर लोधी, और ऑप्शन नंबर जो सी है वो है इब्राहिम लोधी, और ऑप्शन नंबर जो डी है वो है नन ऑफ द अबव. तो कौन था जिसने कि बाबर को इनवाइट किया था कि इंडिया पर आक्रमण करने के लिए? तो ये थे हमारे पास option number A Daulat Khan Lodi. यानी कि जब भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो इसको ध्यान में रखना, यहाँ से भी क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि आखिर जो बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए किस।
आमंत्रित किया था? तो ये थे हमारे दौलत खान लोधी। तो यहाँ से क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, तो इसको ध्यान में रखना है आपने। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन आपके पास है the author of Indian divided is. तो जो इंडियन डिवाइडेड के लेखक है आखिर वो कौन है? तो ऑप्शन नंबर ए है आपके पास एम के गांधी यानी कि महात्मा गांधी, या ऑप्शन नंबर बी आपके पास doctor Rajendra Prasad, option number C आपके पास दे रखा है पंडित जवाहरलाल नेहरू, या ऑप्शन नंबर डी दे रखा है आपके पास सरदार पटेल। तो जो आपके पास the author of Indian divided के थे वो थे हमारे पास डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, यानी कि जो ऑप्शन नंबर बी है वो बिल्कुल सही है आपका। और यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, इस क्वेश्चन को भी आपने नोट डाउन कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 33 सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे इजी क्वेश्चन है आपके पास, तो ये सबको ही आता होगा। Who started non cooperation movement? आखिर जो नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट थी, असहयोग आंदोलन किसने शुरू किया था? ऑप्शन नंबर ए है हमारे पास Mahatma Gandhi, option number B है हमारे पास Jawaharlal Nehru, option number C है बाल गंगाधर तिलक और ऑप्शन नंबर डी है हमारे पास सुभाष चंद्र बोस। तो हमारे पास इसका सही ऑप्शन है option number A Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ने हमारे पास क्या है, नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट को शुरू किया था। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। और जो आपके पास 2022 में क्वेश्चन पेपर आया था तो जीके वाले सेक्शन यहाँ बहुत ईजी था, बहुत ही मतलब कि बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा गया था। बट इस बार जो आपका टेट हुआ है ना अभी 15 अक्टूबर को, तो वो बहुत ही टफ था GK section वहाँ पर, क्योंकि जितना भी था वो आपका करंट अफेयर से पूछा गया था। तो इनका कोई भरोसा नहीं है इस बार ज़्यादा क्या डाले। बट जो अभी आपका 26 नवंबर को टेट होएगा वहाँ पे मिक्स आएगा करंट अफेयर और आपके जो आपके क्वेश्चन पूछे जाते थे। तो इस साल क्या था, करंट अफेयर से ज़्यादा क्वेश्चन आ जाए तो करंट अफेयर पे आपने ज़्यादा ध्यान देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 134 सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सबसे रिपीटेड क्वेश्चन है और बहुत ही ईजी क्वेश्चन है आपके पास। तो क्वेश्चन है who is the author of Vande Mataram. आखिर जो हमारे पास जो नेशनल सॉन्ग है वंदे मातरम वो किसके द्वारा लिखा गया है? तो यहाँ पे आपको ऑप्शन सही बताना है वो भी कमेंट बॉक्स में कि आखिर जो वंदे मातरम जो है वो किसके द्वारा लिखा गया है। तो ये आप लोग कमेंट में बताइएगा। बाकी जो रविंद्रनाथ टैगोर है इन्होंने हमारा लिखा हुआ है नेशनल एंथम जो कि है हमारा जनगण मन। तो ये आपने ध्यान में रखना, जो नेशनल एंथम है वो रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा गया है। बाकी जो आपका नेशनल सॉन्ग है जो वंदे मातरम ये किसने लिखा है ये आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 135 सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपके पास कॉन्स्टिट्यूशन से क्वेश्चन पूछा जाता है और ये वाला क्वेश्चन तो बहुत बार पूछा जाता है। तो क्वेश्चन आपके पास है fundamental duties of Indian citizen are mention in, जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ है जो मौलिक कर्तव्य है वो किस में मेंशन किए गए? तो ये आपके पास मेंशन है पार्ट फोर्थ के ए में ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में, यानी कि जो ऑप्शन नंबर बी है वो बिल्कुल सही है। पार्ट फोर्थ का ए है जो ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, वहाँ पे आपके पास जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ है वो सब के सब मेंशनड हुई हुई है। तो ये वाला क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको भी आपने ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 36, 136 आपके पास है पूछा हुआ Rashtriya Indian military college R I M C is in which state. तो जो आपका ये राष्ट्रीय मिलिट्री कॉलेज है ना, ये आखिर कौन सी स्टेट में आपका मतलब सिचुएटेड है, कौन सी स्टेट में है। तो ये आपके पास ऑप्शन ए दे रखा है केरल, ऑप्शन नंबर बी आपके पास दे रखा है यहाँ पे उत्तराखंड, ऑप्शन नंबर सी आपके पास हिमाचल प्रदेश और ऑप्शन नंबर डी है आपके पास महाराष्ट्र। तो ये आपका है हमारा उत्तराखंड में देहरादून में स्थित है। तो जब भी आपसे पूछा जाएगा कि राष्ट्रीय Indian military college R I M C in which state, तो कौन से स्टेट में है, वो आपका उत्तराखंड है। और उत्तराखंड में कहाँ है आपका, ये देहरादून में है। ये भी क्वेश्चन यहाँ से बनता है। तो ये वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार रिपीटेड है, तो इसको भी आपने ध्यान में रखना है। तो अगर हम बात करें अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन आपके पास है ancient name of Kangra was. तो कांगड़ा का जो प्राचीन नाम था आखिर वो क्या था। तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे दे रखा है नगरकोट, ऑप्शन नंबर बी दे रखा है हमारे पास त्रिगत, ऑप्शन नंबर सी दे रखा है हमारे पास पालमपुर और ऑप्शन नंबर डी हमारे पास दे रखा है बुशहर। तो जो हमारे पास कांगड़ा का प्राचीन नाम था वो था हमारे पास त्रिगत, यानी कि जो ऑप्शन नंबर बी है वो आपका बिल्कुल सही है। यहाँ से भी बहुत बार क्वेश्चन पूछते जाते हैं। तो जो आपके पास प्राचीन नाम है ना, इनके बारे में आप एक बार पढ़ के जाना, क्योंकि यहाँ से भी ज़्यादातर क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है कि world population day is celebrated on, आखिर जो विश्व जनसंख्या दिवस है कब मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए है आपके पास ninth June, option number B है आपके पास eleventh July, option number C है टेंथ अगस्त और ऑप्शन नंबर डी है आपके पास नाइन्थ मई। तो जो वर्ल्ड पॉपुलेशन डे है वो हमारा सेलिब्रेट होता है इलेवेंथ जुलाई को, यानी कि जो ऑप्शन नंबर बी है हमारे पास ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट बात करें वन हंड्रेड थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन हमारे पास है, which of the following is not appointed by the president of India. तो इनमें से किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती। तो जो हमारे पास ऑप्शन दे रखे हैं वो है A prime minister, option number B आपके पास चीफ इलेक्शन कमिश्नर और ऑप्शन नंबर सी है आपके पास वाइस प्रेसिडेंट और ऑप्शन नंबर डी है आपके पास गवर्नर। तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, वाइस प्रेसिडेंट। जो वाइस प्रेसिडेंट है जो उसकी अपॉइंटमेंट होती है वो प्रेसिडेंट द्वारा नहीं की जाती है इंडिया की। तो ये आपने ध्यान में रखना है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है, डेफिनेटली क्वेश्चन पूछा जाता है और हर साल आता है, कई बार तो यहाँ से मतलब क्वेश्चन बनता ही बनता है। अगर आपके पास ये क्वेश्चन आ गया तो आपने ध्यान में रखना। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर सी है बिल्कुल सही है। जो आपका वाइस प्रेसिडेंट है जो उसकी नियुक्ति है वो आपके प्रेसिडेंट द्वारा नहीं की जाती। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि वेदा से आपके पास क्वेश्चन पूछा जाता है। सबसे पहले आपने याद रखना कि अगर आपसे कभी पूछा जाए कि आपके पास कितने वेद है तो आपके पास चार वेद है। तो अगर पूछा जाए कि उन वेदों में सबसे पुराना कौन सा वेद है तो आपका वो ऋग्वेद सबसे पुराना वेद है। ये क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। अब हम इस क्वेश्चन के बारे में बात करें तो क्वेश्चन है आपके पास the total number of hymns in Rigveda is. तो जो ऋग्वेद के सूक्तों का कुल संख्या कितना है, जो ऋग्वेद में सूक्त है आखिर उनकी कितनी कुल संख्या है वो आपसे यहाँ पे पूछी गई है। ऑप्शन नंबर ए है 512, ऑप्शन नंबर बी है 1024, ऑप्शन नंबर सी है आपके पास 1028 और ऑप्शन नंबर डी है नन ऑफ दिस. तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन नंबर जो सी है वो बिल्कुल सही है। जो आपके पास ऋग्वेदा की जो टोटल हाइम्स है वो आपके पास कितनी है, 1028। नेक्स्ट क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन आपके पास है which Himachali was award first Indian Paramvir Chakra after independence. तो ये आपको दिया गया था मेजर सोमनाथ शर्मा को, यानी कि जो आपके पास ऑप्शन नंबर डी है वो बिल्कुल सही है। ये वाला क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है कि आखिर जो फर्स्ट परमवीर चक्र है वो हिमाचली में किसको अवार्ड दिया गया था, तो आपके पास था मेजर सोमनाथ शर्मा। तो जब भी आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए तो आपने ध्यान में रखना है इस क्वेश्चन को, क्योंकि ये वाला क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन, तो विटामिन, विटामिन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हर साल पूछे जाते हैं आपसे क्वेश्चन यहाँ पे। तो क्वेश्चन है आपके पास deficiency of which vitamin cause rickets, आखिर किस विटामिन की कमी से रिकेट्स हो जाता है, किसकी आखिर कौन सा विटामिन की जो हमारे पास कमी हो जाती है शरीर में जिससे कि हमारे को रिकेट्स हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए है vitamin A, option number B है vitamin B, option number C है vitamin C, option number D है विटामिन डी। तो यहाँ पे आपके पास सही ऑप्शन है option number D, vitamin D की कमी से क्या है रिकेट्स हो जाता है। तो यहाँ पे याद रखना आपने, ये वाला क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 143 आपके पास, Major Dhyanchand birthday is celebrated as national sport day in India on which among the following date. तो यहाँ पे आपके पास क्या है, मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए है आपके पास twenty ninth July, option number B है आपके पास twenty ninth August, option number C है आपके पास ट्वेंटी नाइन्थ मार्च और ऑप्शन नंबर जो डी है आपके पास वो दे रखा है ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल। तो जो यहाँ पे हमारे पास सही ऑप्शन है वो है हमारे पास ऑप्शन नंबर बी ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त। तो जब भी आपसे पूछा जाएगा कि मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है, तो आपका मनाया जाता है ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त को। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है आपके पास, तो इसको भी आपने ध्यान में रखना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर 144, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है ये आपके पास और सबसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन है आपके पास, Arya Samaj was founded in year. तो जो आर्य समाज की स्थापना थी वो कब हुई थी? ऑप्शन नंबर ए है आपके पास 1875, ऑप्शन नंबर बी है आपके पास 1880, ऑप्शन नंबर सी है आपके पास 1885 और ऑप्शन नंबर डी है आपके पास 1890। तो जो आर्य समाज की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी हमारी 1875 में, यानी कि जो ऑप्शन नंबर ए है वो आपका बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन को आपने ध्यान में रखना क्योंकि वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और रिपीटेड है, क्या पता आपसे इस साल भी ये क्वेश्चन पूछते जाएगा। और जो आज की वीडियो है ये हर एक टेट जो भी टेट देना चाहता है हर एक विद्यार्थी के लिए, वो चाहे आप टीजीटी आर्ट्स का टेट दो, जेबीटी का टेट दो, जिस मर्जी का टेट दो, GK section आपसे पूछा जाता है और जीके के क्वेश्चन यही होता है, जीके आपका बिल्कुल सेम रहता है हर एक टेट के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास साइंस सेक्शन से आया हुआ है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है ये वाला आपके पास। तो ये है LPG is abbreviation of, जो एलपीजी है उसका जो विस्तृत रूप है वो क्या है। ऑप्शन नंबर ए है liquefied petroleum gas, option number B है light petroleum gas, option number C है लो पेट्रोलियम गैस और ऑप्शन नंबर डी है आपके पास लाइम पेट्रोलियम गैस। तो जो एलपीजी की जो हमारे पास फुल फॉर्म होती है वो होती है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, यानी कि जो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है वो बिल्कुल सही है। यहाँ से भी आपके पास क्वेश्चन पूछते जाते हैं एब्रीवेशन से कई बार। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास पूछा गया है हाउ, सॉरी हाउ नहीं होगा, यहाँ पे मिसप्रिंट हुआ हुआ है, ये हु है, who is the present governor of Maharashtra. तो ये आपका लास्ट ईयर का question paper है, यानी कि 2022 का। तो वहाँ पे 2022 में जो वहाँ के प्रेजेंट गवर्नर थे महाराष्ट्र के वो थे भगत सिंह कोश्यारी। तो यानी कि जो ऑप्शन नंबर बी है वो बिल्कुल सही है। बट अगर आपके पास इस साल भी ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि who is the present governor of Maharashtra, तो इस साल है आपके पास रमेश बैंस। तो अगर आपसे कभी भी क्वेश्चन पूछा जाता है ना, तो यहाँ से क्वेश्चन आते हैं आपके चीफ मिनिस्टर्स हो गए, प्रेसिडेंट हो गए, गवर्नर हो गए, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये वाला टॉपिक भी आप एक बार याद करके चले जाना, क्योंकि यहाँ से हर साल क्वेश्चन आते हैं, आपको पता है। तो यहाँ से जैसे कि विटामिन हो गए, वहाँ से क्वेश्चन आते हैं। साइंस में जैसे कि आपके पास एब्रीवेशन या उनकी जो भी फुल फॉर्म्स होते हैं वहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, उनको भी आपने चले याद करके जाना है। और आपके पास जैसे कॉन्स्टिट्यूशन हो गए, वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नृत्य हो गए जो फेमस आपके, वो पूछे जाते हैं। फिर कई बार फोक जो सॉन्ग होते हैं वो पूछे जाते हैं। और लैंग्वेज से भी क्वेश्चन आते हैं कि कौन कौन सी स्टेट की कौन कौन सी लैंग्वेज है, ये वाले क्वेश्चन भी आपसे पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास पूछा हुआ Chamera hydro electric project is situated on which river. तो ये वाला क्वेश्चन भी आपसे बहुत बार पूछा जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए आपके पास दे रखा है सतलुज, ऑप्शन नंबर बी है यमुना, ऑप्शन नंबर बी है आपके पास ब्यास और ऑप्शन नंबर डी है रावी। तो जो आपका चमेरा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है वो आपका सिचुएटेड है आपके पास रावी रिवर के ऊपर। तो यानी कि जो ऑप्शन नंबर डी है वो बिल्कुल सही है। और कहाँ पे सिचुएटेड है वो आपका चंबा डिस्ट्रिक्ट में है। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है जी, जो चमेरा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है वो कौन से डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है, तो वो आपका है आपके पास चंबा में। इसको भी आपने ध्यान में रखना है। और किस रिवर के ऊपर है, तो आपके पास रावी रिवर के ऊपर आपके पास Chamera hydro electric project situated है। नेक्स्ट क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपके पास पूछा गया है who was presented in 1989 with first Pahari Gandhi Baba Kanshi Ram award. तो ऑप्शन नंबर ए आपके पास दे रखा है Shri Keshav, option number B है आपके पास दिया हुआ Shri Jaydev Kiran, option number C है आपके पास श्री श्याम चौधरी और ऑप्शन नंबर डी आपके पास दे रखा है श्री यशपाल। तो यहाँ पे या आपका ऑप्शन नंबर जो बी है वो बिल्कुल सही है, श्री जयदेव किरण।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला क्वेश्चन मैंने अभी अभी आपको बताया था कि जो लैंग्वेज वाला है वहाँ से क्वेश्चन हर साल पूछे जाते हैं। तो लैंग्वेज वाला टॉपिक है, इसको भी आपने एक बार देख लेना। तो क्वेश्चन आपके पास पूछे गया है जो Kehluru language is spoken in which part of Himachal Pradesh. जो केहलुरु लैंग्वेज है वो हिमाचल प्रदेश के किस भाग में बोली जाती है, तो ये आपसे पूछा गया था। तो ऑप्शन नंबर ए है आपके पास बिलासपुर, ऑप्शन नंबर बी है आपके पास लाहौल, और ऑप्शन नंबर सी है आपके पास कुल्लू, और ऑप्शन नंबर डी है आपके पास ऊना। तो जो आपके पास केहलुरु लैंग्वेज है वो हमारे पास बिलासपुर में बोली जाती है। तो बिलासपुर ऐसा पार्ट है हमारे हिमाचल प्रदेश का जहाँ पे हमारी केहलुरु लैंग्वेज को यूज़ किया जाता है। तो जब भी आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा यहाँ से कि हिमाचल प्रदेश में केहलुरु भाषा कहाँ बोली जाती है, तो वो आपके बिलासपुर में बोली जाती है। इस क्वेश्चन को आपने ध्यान में रखना, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे रिपीटेड क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास 150 क्वेश्चन। ये आपके पास among the following which is the most densely populated district of Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश में सबसे ज़्यादा जो जनसंख्या वाला जो जिला है आखिर वो कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर ए आपके पास बता रखा है ऊना, ऑप्शन नंबर बी है आपके पास चंबा, ऑप्शन नंबर जो सी है वो है बिलासपुर, और ऑप्शन नंबर डी है आपके पास हमीरपुर। तो ये वाला क्वेश्चन तो आप हर एक को पता होना चाहिए। तो जो इसका सही ऑप्शन है वो लोग आप कमेंट में बताइएगा कि आखिर जो हिमाचल प्रदेश का कौन से डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे सबसे ज़्यादा जनसंख्या है। तो जो आपके पास जो ऑप्शन सही होगा वो आपने कमेंट में बता लेना। तो ये थे कुछ आपके पास मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके पास प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे आपके पास GK section में। तो ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट और रिपीटेड क्वेश्चन थे। नेक्स्ट हम बात करेंगे हमारे करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आपसे यहाँ से क्वेश्चन इस बार पूछा जा सकता है। तो फिलहाल इन क्वेश्चन के बारे में थोड़ा बहुत हम बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे most important cabinet minister of India, जहां से आपके पास ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये वाले कुछ है चार पांच जो कैबिनेट मिनिस्टर जो टॉप के हैं जिनके बारे में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट आपको पता है आपकी कौन है, द्रौपदी मुर्मू। अगर आपसे पूछा जाएगा कि जो इस बार प्रेसिडेंट है जो इंडिया का, क्या वो मेल है फीमेल है, इस तरीके से पूछा जा सकता है, तो वो आपकी एक फीमेल है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो वाइस प्रेसिडेंट कौन है, यहाँ से भी आपका क्वेश्चन बन सकता है। तो यहाँ पे आपके पास है जगदीप धनखड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास प्राइम मिनिस्टर। प्राइम मिनिस्टर आपको पता है कौन आया, श्री नरेंद्र मोदी। नेक्स्ट अगर हम बात करें होम मिनिस्टर कौन है आपका, क्या क्या बोलते हैं इंडिया का, तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जो होम मिनिस्टर है वो हमारे अमित शाह। नेक्स्ट बात करें तो डिफेंस मिनिस्टर, यहाँ से भी आपका क्वेश्चन बन सकता है कि आखिर इंडिया के डिफेंस मिनिस्टर कौन है, तो ये राजनाथ सिंह है। तो यहाँ से आपके पास मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं जो आपके पास hp tet में पूछे जा सकते हैं। तो ये आपके पास most five top cabinet minister है जहाँ पे आपके क्वेश्चन बनते हैं, क्योंकि प्रेसिडेंट से पूछा जाता है, वाइस प्रेसिडेंट हो गया आपका, प्राइम मिनिस्टर हो गया, होम मिनिस्टर हो गया, डिफेंस मिनिस्टर, आखिर कौन कौन है, ज़्यादातर क्वेश्चन यहीं से आपसे पूछे जाते हैं।
नेक्स्ट बात करें तो ये आपके पास क्वेश्चन है कि जो फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन था, फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर कौन था, यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं आपके, तो इनके बारे में भी थोड़ा बहुत बात कर लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन हमारा बन रहा है यहाँ पे, who is the first president of India. तो यहाँ पे पूछा गया जो आपका फर्स्ट प्रेसिडेंट था इंडिया का, आखिर वो कौन थे, तो ये थे आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू है हमारे पास, who is the first prime minister of India. तो प्राइम मिनिस्टर कौन थे इंडिया के, ये वाला क्वेश्चन भी पूछा जाता है। फर्स्ट तो हमारे थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, who is the first governor general of India. ये वाला क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता था आपके पास। तो क्वेश्चन है आपके पास Lord William Bentinck. Next question है, who is the first vice president of India. देखो प्रेसिडेंट से भी पूछा जाता है और वाइस प्रेसिडेंट से पूछा जाता था। तो हमारे फर्स्ट जो वाइस प्रेसिडेंट थे वो थे सर्वपल्ली राधाकृष्णन। तो यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो भी हम मेगा प्रैक्टिस सेट मैच करेंगे, तो इन क्वेश्चन को आप नोट डाउन कर लेना क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, who is the first female president of India. तो पहले था हमारे पास फर्स्ट प्रेसिडेंट सिर्फ, अब यहाँ पे पूछा गया है फीमेल कौन थी आपकी प्रेसिडेंट सबसे पहले, तो आपकी कौन थे प्रतिभा पटेल। तो यहाँ पे आपका जो आंसर है वो है Pratibha Patil. Next question number six है हमारे पास, who is the first female prime minister of India. तो यहाँ पे किसको पूछा गया है फीमेल, याद रखना आपने। तो फीमेल में थी हमारे पास इंदिरा गांधी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, who is the first home minister of India. आखिर जो होम मिनिस्टर कौन थे इंडिया के सबसे पहले, वो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो ये कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जहाँ से आपका क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये क्वेश्चन थे हमारे पास इंडिया के बारे में कि इंडिया के प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर कौन कौन थे। नेक्स्ट अब बात करें कि हम हिमाचल प्रदेश के कि आखिर हिमाचल के फर्स्ट गवर्नर कौन थे। तो ये वाला क्वेश्चन पूछा था कि हिमाचल प्रदेश के फर्स्ट गवर्नर कौन थे, तो ये आपके थे एस चक्रवर्ती। ये वाला क्वेश्चन बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करेंगे फर्स्ट चीफ मिनिस्टर कौन थे, तो आपके डॉक्टर यशवंत सिंह परमार थे। नेक्स्ट बात करेंगे फर्स्ट चीफ कमिश्नर कौन थे, श्री एन सी मेहता। ये वाला क्वेश्चन आपका प्रीवियस ईयर में तीन चार बार पूछा गया था, फर्स्ट चीफ कमिश्नर कौन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो ये हमारे पास फर्स्ट वुमेन गवर्नर कहाँ के, हिमाचल प्रदेश के बारे में हम बात कर रहे हैं अभी, तो ये है हमारे पास शीला कौल। नेक्स्ट बात करें कि हम है फर्स्ट चीफ जस्टिस कौन थे हिमाचल प्रदेश के, वो थे हमारे पास मिर्ज़ा हमीदुल्ला बेग। ये हमारी फर्स्ट चीफ जस्टिस थे हिमाचल प्रदेश के। नेक्स्ट बात करेंगे तो फर्स्ट वुमेन चीफ जस्टिस कौन थी, तो वो थी हमारे पास लीला सेठ। नेक्स्ट है हमारे पास first H P P S C chairman कौन थे हमारे पास, वो थे हमारे पास के एस कटोच। यहाँ से भी आपका क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आपके पास हिमाचल प्रदेश के रिगार्डिंग कि आखिर वहाँ के फर्स्ट गवर्नर कौन थे और फर्स्ट जो चीफ मिनिस्टर चीफ जस्टिस कौन कौन थे, ये वाले क्वेश्चन भी आपसे बहुत बार पूछे जाते हैं। नेक्स्ट बात करें अब करंट अफेयर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपसे पूछे जा सकते हैं आपके टेट में। तो क्वेश्चन है आपके पास, recently by how much percent has a female labour force participate rate increase in India. Option number A है thirty one percent, option number B thirty seven percent, option number C है thirty nine percent, option number D इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है आपके पास थर्टी सेवन परसेंट। ये थोड़ा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके पास, यहाँ से क्वेश्चन शायद से पूछा जा सकता है आपके पास।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन है हमारे पास, which Tamil writer has recently received the important Saraswati Samman for his autobiography Suryavamsam. तो इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन है आपके पास ऑप्शन नंबर बी शिव शंकरी। तो ये आपके जो राइटर थे तमिल के, जिनको कि सरस्वती सम्मान मिला था उनकी ऑटोबायोग्राफी के लिए। तो जो ऑटोबायोग्राफी थी ये भी पूछा जा सकता है कौन सी, तो इसको भी आपने याद रखना, सूर्यवंशम। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्वेश्चन आपके पास what position has India held in the recently release global hunger index 2023। तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन नंबर भी बिल्कुल सही है 111, मतलब 111वें स्थान मिला है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, which country team has recently withdraw from the world cadet chess championship. तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, भारत। जो भारत है उसको जो वर्ल्ड की जो आपके पास कैडेट चेस चैम्पियनशिप है उससे बाहर कर दिया गया है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, recently ECI has change the date is of which state assembly election. तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, राजस्थान। जो राजस्थान की जो असेंबली इलेक्शन की जो डेट थी वो क्या है, ईसीआई ने चेंज की है अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently which Indian has made the record of scoring most century in the world cup. तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है आपका, रोहित शर्मा। ये वाला क्वेश्चन भी आपके से पूछा जा सकता है क्योंकि गेम से आपका हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, which state government has recently launch project Nilgiri Tahr. तो ये वाला क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके पास। तो ये तमिलनाडु के जो गवर्नमेंट है उसने जो आपके पास प्रोजेक्ट नीलगिरी तहर को लॉन्च किया है। ये वाला क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, where are the fourth Asian para game starting recently. तो ये आपके पास ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, चीन। जो चीन है वहाँ पे आपका फोर्थ एशियन पैरा गेम को क्या है स्टार्ट किया गया है अभी हाल ही में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, which anniversary of implementation of RTI act has been celebrated by CIC recently. तो यहाँ पे अठारहवें, यानी कि ऑप्शन नंबर भी बिल्कुल सही है आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, recently which country Olympic committee has been suspend by the IOC for violation of the charter. तो यहाँ पे आपके पास जो ऑप्शन नंबर सी है वो बिल्कुल सही है, रूस। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, who has recently launched the twelfth city gas distribution bidding. तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है आपके पास, हरदीप सिंह पुरी। तो ये आपका पूछा जा सकता है ये वाला क्वेश्चन, इसको भी आपने ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, who has recently been include in the world best employer 2023 list. तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है आपके पास, एनटीपीसी। ये वाला क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप नोट डाउन कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका ये वाला, तो ये वाला क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपके पास। तो क्वेश्चन है आपके पास, where did prime minister Modi recently inaugurate the One hundred forty first International Olympic Committee session. तो ये आपका जो सेशन था ये आपका हुआ था मुंबई, यानी कि जो ऑप्शन नंबर सी है आपका मुंबई, ये बिल्कुल सही है। ये वाला क्वेश्चन बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ओलंपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो ये वाला क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है इस बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, when is International Poverty Alleviation Day celebrated. ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि डेज कब सेलिब्रेटेड होते हैं यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है आपके पास, 17 अक्टूबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, when is the World Food Day celebrated every year in the world. तो ये आपका सेलिब्रेटेड होता है 16 अक्टूबर को, यानी कि जो आपके पास यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, in which year will India stake claim to host the Olympics. तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है आपके पास 2036। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, which foundation day has Central Electricity Authority celebrated recently. तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है आपके पास 50। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, recently the central government has announce to celebrate how many August as National Space Day. तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है आपके पास 23 अगस्त। तो ये वाला क्वेश्चन बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपसे पूछा जा सकता है ये वाला क्वेश्चन, क्योंकि ये आज की जो क्वेश्चन है ये सबके सब बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में हम आज बात कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्वेश्चन है आपके पास, what has been the percentage of women participation in the labour force recently. तो ये आपके पास है 37, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वो बिल्कुल सही है, 37%। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, when was International Day for Disaster Risk Reduction celebrated recently. तो ये आपका सेलिब्रेट हुआ था अभी 13 अक्टूबर को, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, recently the fifth annual defence dialogue took place between India and which country. तो ये आपका फ्रांस के बीच हुआ था, साथ में इंडिया और फ्रांस के बीच, यानी कि ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, recently in which state teachers will be given the status of government employees through a test. तो यहाँ पे आपके पास जो ऑप्शन नंबर बी है वो बिल्कुल सही है, बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, which state has recently won the award for using telecommunication technology in mental health and counselling. तो यहाँ पे आपके पास जो ऑप्शन नंबर सी है वो बिल्कुल सही है, उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास, recently P V Gangadharan has passed away, who was he. तो वो हमारे क्या थे, फिल्म निर्माता थे, यानी कि जो ऑप्शन नंबर बी है वो बिल्कुल सही है। ये वाला क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि ऐसे क्वेश्चन पूछ दिए जाते हैं। तो आज की वीडियो में हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन के बारे में बात की और ऐसे कुछ क्वेश्चन के बारे में बात की जहाँ से आपसे बात क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज का जो मेगा प्रैक्टिस सेट था यह बहुत इंपॉर्टेंट था आप सभी के लिए, क्योंकि आज हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस किया था Gk section के। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक में एक नई वीडियो के साथ। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी चैनल पे अब आपको कमीशन की तैयारी भी करा दी जाएगी आफ्टर टेट।